News 18 इंडिया अभी तक मुफ्ती साब को इल लिगरी तरीके से डिटेन करके रखता हुआ है कुछ बता नहीं रहे हैं को रिपलाइन ही दे रहे हैं और काफी लोग यहां पर मौजूद है काफी लोग ने यहां पर प्रोटेस्ट भी किया लेकिन किसी की तरफ से कमिशनर भी आए अडिशनल सीपी साब भी आए लेकिन हम लोग ने सब को रिक्वेश्ट किया कि सराव 41 एका कंप्लाइंस कर दीजिए सुप्रीम कोट का गाइडलाइन जै रूलिंग है जो प्रांसिट एंटी सेपेटरी वेल 15 डेस का हम लोग को मिलता हम लोग वो लेके कंप्लाइ करेंगे तो मुफ्ती सल्मान अजरी को गिरफतार किया गया जिसके बाद लोगों ने ठाने का घिराव किया लेकिन ये समझना बहुत जरूरी है क्या किर कौन है ये मुफ्ती सल्मान अजरी और क्यों उनके खिलाफ ये केस दर्ज किया गया सबसे पहले आपको इस समझाने की करते देखें मुफ्ती सलमान अजरी मुंबई की रहने वाले इस्लामिक स्कॉलर बताई जा रहे हैं 31 जन्वरी को गुजरात के जूनागड में एक सभा में वो पहुचे थे मुफ्ती पर संबोधन के दौरान भड़काओं बयान देने का रूप लगा गुजरात कुलिस ने आयुचक के खिलाफ केस भी दर्ज किया सैक्शन 153 के तेट धार्मिक भावनाओं को भड़काने का जो है पूरा मामला दर्ज किया गया इतना इने गुजरात एटीस ने मुफ्ती को मुंबई के घाट को पर से गिरफतार किया तो मुंबई के घाट को पर थाने का घेराव करने पहुंचे मुफ्ती सल्मान अजहरी के समर्थकों को हचाने के लिए पूलिस ने बल प्रयोग भी किया पूलिस ने लाथी चार्ज कर थाने के बाहर जुटी घीड को भगाया मुफ्ती सल्मान अजहरी की गिरफतारी की जानकारी जैसे ही उनकों समर्थकों को लगी थी हजारों की तादाद में पुलिस स्टेशन के बाहर उनके समर्थक जुट गए थे जिसके बाद भीड को कंट्रोल करने के लिए लाथी चार्ज पुलिस को करना पड़ा हलाकि मुफ्ती सल्मान अजहरी ने थाने के अंदर से ही माइक के जरिये अपने समर्थकों से अपील जरूर की थी कि या भीड ना लगाए और कानून विवस्था को बनाए रखने में अपनी मदद करें तो मुफ्ती सल्मार अजणरी के वकील आरेस सिद्धिकी का ये कह रहा है कि मुफ्ती सल्मार अजणरी को दो दिन के रिमांट पर भीजा गया है उन्हें गुजरात के जूनागड ले जाए जाएगा लिगेशन किया था कि इनका ट्रांसिट रिमांट दिया जाए जिसको अमेंड अपोस किया और हमने यह भी कहा कि इलिगली डिटेन हुए थे इनको हमारे को जो नोटीस देना चाहिए बाई लॉग उन्हेंनों नोटीस नहीं दिया तो फटीवन एक असी आर्पीजी के ताहित और सुप्रीम कोट के जज्जमेंट भी उसके अपर अनिश कुमार कर गए वो स्ट्रिकली बॉलता है उसमें इसा लिखा गया है कि किसी भी आपने को अगर साथ साल के तक का ओफेंस है तो उनको पहले नोटीस दिया जाए अगर वो नोटीस का पालन नहीं करते हैं तो उसक सल्मान अजरी को गिरफतार किया जा चुक है उनके वकील का इसाफ तोर पर कहना है कि देखे अभी जो है फिलाल बादसी जारी है हम ये कोशिश कर रहे जाने के कि क्या किर किन धाराओं में जो है मामला दर्च किया गया है ये भी बताय जारहे कि जुनागर ले जाए जाए का दो तस्भीर आपको देखा रहे भड़काओं बयान देने का आरोप सल्मान अजरी पर लगा ये जिसके बाद उन्हें गिरफतार किया गया और दूसरी तस्वीरा आपको देखा रहे जो समरतक थे सल्मान अजरी के उन्होंने थाने को गेल लिया थाने के बाब नाणे बाजी की गई और इतना ही नहीं अब पुलिस को उसके बाद लाठी चार्ज करना पड़ा लॉएंड ओर को मेंटेन करने के लिए लेकिन फिर भी वहां से लोग नहीं हटे ये दो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं भड़काओ बयान देने के बाद तो जानकारी आपको ये भी देखे देखे जूनागर जो है सलमान अजरी को लेकर पुलिस पहुच चुकी है दो तस्वीर आपके सामने हैं ये वो शक्स है जिसकी तरफ से लगातार भड़काओ बयान दिये गए जिसके बाद अब इसके गिरफतारी हो चुकी है लेकिन अथकों की तरफ से थाने का घेराफ किया गया नारे बाजी की गई करें लेकर छेकर राइबे से ठहाए है वो चुकी है बाज़ томिरत रहाँख सामने हैं ये वो सिए ज़काई रवांट की बद्रकालवड़काओ उलाई ना देकर पुल फ्यआती हैं